Hello student, this video is an introduction video of chapter 6, The Triangle and its Properties. Since this is an introduction video, तो यहाँ पे हम सभी इसके चैप्टर में जो भी कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहे हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो फर्स्ट कॉन्सेप्ट इज़ ट्राइंगल। आप सभी ने ट्राइंगल पढ़ा है पहले भी, आप सभी ट्राइंगल के बारे में जानते हैं। बेसिक डिफिनेशन जो हो जाएगी, कोई भी क्लोज फिगर या कर्व उसे हम बोल सकते हैं ले जो कि थ्री लाइन से मिलकर बना हो, उसी को क्या बोल देते हैं हम, ट्राइंगल। जैसे कि मैंने यहाँ एक फिगर लिया है ए बी सी, आप देख रही है थ्री लाइन्स हैं, क्लोज्ड है, तो यही क्या हो गया आपका ट्राइंगल। नेक्स्ट एंड नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ मैंने थ्री शेप लिए और तीनों ही क्या है आपकी ट्राइंगल की। अब नेक्स्ट आता है इसमें पार्ट्स ऑफ ट्राइंगल। यहाँ मैंने इसको समझाने के लिए एक ट्राइंगल लिया है पी क्यू आर, जिसको मैंने नाम दिया है पी क्यू आर। अब यहाँ देखेंगे सबसे पहले बात होती है साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल। तो साइड्स क्या होती हैं, जितनी भी लाइंस हैं इन्हीं को क्या बोलते हैं हम, साइड, जिनसे मिलकर ट्राइंगल बना होता है। जैसे एक लाइन हो गई आपकी पी क्यू साइड, एक हो गई क्यू आर और एक हो गई आर पी। तो ये क्या हो गई sides of a triangle. Next आता है एंगल्स ऑफ ट्राइंगल। तो ये जो एंगल बनने हैं, जैसे एक एंगल पी बन रहा है, दो लाइन से जो फॉर्मेट हो रहा है मिलकर वो एंगल हो गया, एक एंगल पी है, एक एंगल क्यू है और एक एंगल आर है। तो एंगल पी, एंगल क्यू और एंगल आर। अब पी क्यू आर है, इसे नाम हम अलग टाइप से भी दे सकते हैं। जैसे एंगल पी को मैं लिख सकती हूँ एंगल आर पी क्यू। जो भी एंगल हमें लेना होता है उसको हम बीच में लेते हैं और जो उसके साइड्स की वर्टेक्स होते हैं उनके नाम देते हैं। तो इसे एंगल आर पी क्यू एक हो जाएगा आपका एंगल आर क्यू पी, जो क्यू एंगल को फॉर रिप्रेजेंट करता है, और एक एंगल हो जाएगा आपका पी आर क्यू, जो एंगल आर को रिप्रेजेंट करता है। तो इस टाइप से हम इन्हें नाम दे सकते हैं। दोनों ही टाइप से आप, दोनों ही रिप्रेजेंटेशन से आप इन्हें रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है वर्टेक्स। तो ये जो पॉइंट्स हैं जहाँ पर दो आर्म्स या साइड्स आकर मिलती हैं वो हो जाती है वर्टेक्स। तो यहाँ वर्टेक्स तीन मिलते हैं हमें पी क्यू आर। अगर आपके ट्राइंगल के नाम आपने कुछ और दिए हैं तो उसी के अकॉर्डिंग इनकी नेमिंग भी चेंज हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है मीडियन, ठीक है। मीडियन बहुत इजी है समझना, समझते हैं। आपने कोई ट्राइंगल लिया, supposely I have taken here triangle A B C. आप देख सकते हैं एक ट्राइंगल है ए बी सी। अब यहाँ पे कोई भी वर्टेक्स, बी वर्टेक्स है, मैंने वर्टेक्स के अपोजिट साइड पर एक लाइन ड्रॉ करी, ठीक है।
अपोजिट साइड्स पर जो मैं लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, ये लाइन अगर जो अपोजिट साइड है उसके मिड पॉइंट पर है तो इसी को हम कहते हैं मीडियन लाइन। जैसे बी डी यहाँ का है मीडियन, ये जो लाइन ड्रॉ करी है यहाँ आपके मिड पॉइंट पर है, तो ये क्या हो गई आपकी मीडियन लाइन। अगर डेफिनेशन बात करते हैं तो a median contact sorry a median connects a vertex of a triangle to the mid point of the opposite side. ठीक है, अपोजिट साइड का जो मिड पॉइंट है उसकी वर्टेक्स से इसे मिलताती हुई लाइन को ही हम क्या बोलते हैं, मीडियन। नेक्स्ट अगर हम इसे समझते हैं, एक और मैंने ट्राइंगल लिया, इसकी शेप अलग है, ट्राइंगल ए बी सी। यहाँ जो है वर्टेक्स ए है, मैंने यहाँ वर्टेक्स आप चेंज कर सकते हो, means according to the question हमें लेना पड़ेगा। सिंस ये एग्जाम्पलर है, एग्जाम्पल है, तो मैंने इसमें अलग अलग वर्टेक्स से आपको मीडियन ड्रॉ करके दिखाया है। तो एक वर्टेक्स ए है, उसके अपोजिट जो साइड है वो है बी सी। वर्टेक्स ए के अपोजिट साइड है बी सी, और बी सी का जो मिड पॉइंट है उसे हमने नाम दे दिया है डी, और डी से हमने जो ए को मिलाया है ये क्या हो गई आपकी मीडियन लाइन। तो here A D is median. So I think it is clear. Now next आता है एल्टीट्यूड। ठीक है, एल्टीट्यूड भी आप बच्चे पढ़ चुके होंगे, ये होता क्या है इसको हम देखते हैं। अब आपके पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, ठीक है, ये एल्टीट्यूड में एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है from the vertex to the opposite side. ठीक है, किसी भी वर्टेक्स, जैसे यहाँ वर्टेक्स ए है, इसके अपोजिट साइड बी सी पे हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। परपेंडिकुलर देखिए, परपेंडिकुलर का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन विच मेड या which forms a angle of 90 degree. जो 90 डिग्री का एंगल बनाए उस स्ट्रेट लाइन को ही हम क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर। तो यहाँ पर वर्टेक्स से अपोजिट जो साइड है उस पर अगर कोई परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जा रहा है तो उसी को क्या बोलते हैं हम, एल्टीट्यूड। और एल्टीट्यूड को हम हाइट ऑफ ट्राइंगल भी बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने एक और ट्राइंगल लिया है, यहाँ से भी, जैसे ज़रूरी नहीं है ये मिड में आए, मीडियन जो था वो मिड में आ रहा था, बट यहाँ देखिए ट्राइंगल की शेप चेंज हो गई है ए बी सी, और अपोजिट सॉरी वर्टेक्स ए से मैंने अपोजिट साइड बी सी पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करा है डी। तो ए डी क्या है यहाँ, सॉरी ए डी क्या है, यस एल्टीट्यूड, और ये क्या है 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। ओके, सो एल्टीट्यूड और मीडियन में डिफरेंस यही है, मीडियन मिड पॉइंट पे होता है और जो एल्टीट्यूड होता है वो 90 डिग्री का एंगल बनाता है, वो परपेंडिकुलर होता है। नाउ नेक्स्ट आता है ये थोड़ा न्यू कॉन्सेप्ट है, exterior angles of a triangle and its property. तो सबसे पहले तो हम एक्सटीरियर एंगल पढ़ेंगे। What is the exterior angle क्या होता है। यहाँ आप देखिए मैंने एक ट्राइंगल बना रखा है A B C, triangle A B C, ठीक है। ट्राइंगल बन रहा है, इस वाली बात को अभी हम इसको नहीं बात करेंगे। ट्राइंगल ए बी सी में आप देखिए थ्री एंगल फॉर्म हो रहे हैं, angle 1, angle 2 and angle 3। Okay, so this is a complete triangle. But अगर इस ट्राइंगल की किसी आर्म या किसी साइड को मैं आगे बढ़ा देती हूँ, जैसे मैंने बी सी साइड को आगे बढ़ा दिया है, तो एक एंगल यहाँ भी फॉर्म हो रहा है, इसी को बोलते हैं हम एक्सटीरियर एंगल। ये ऐसे भी हो सकता है, अगर मैं इस साइड को आगे बढ़ा दूँ तो एक यहाँ हो सकता है, इस साइड को आगे बढ़ाती तो ये यहाँ हो सकता है। तो ये, ये जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन में क्या गिवन है उस पर डिपेंड करेगा, बट अभी आपको ये समझना है कि एक्सटीरियर एंगल क्या है। तो किसी भी आर्म को आगे बढ़ाने पे जो भी एंगल फॉर्मुलेट हुआ, मतलब जो ट्राइंगल के अंदर नहीं आ रहा है, बाहर वाला जो है, ठीक है, उसी को क्या बोल दिया हमने, एक्सटीरियर एंगल। अब इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो अपने अपोजिट साइड के जो ट्राइंगल में एंगल होते हैं, मीन्स इंटीरियर एंगल्स होते हैं, उनके सम के इक्वल होता है। मीन्स एंगल 4 जो है, एंगल 4 के अपोजिट साइड कौन से एंगल्स बैठ रहे हैं, एंगल 1 एंड 2, तो एंगल जो 4 है वो एंगल 1 प्लस एंगल 2 होगा। Here angle 4 equals to angle 1 plus angle 2। Okay, definition पढ़ते हैं। An exterior angle of a triangle is equal to the sum of its interior opposite angle. जो अपोजिट में इंटीरियर एंगल है उनके सम के बराबर होगा। तो ये प्रॉपर्टी है एक्सटीरियर एंगल की। Now next, angle sum property of a triangle. इसको तो आप सभी बच्चे जानते हैं। एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है किसी एक ट्राइंगल की। The sum of all three triangles of sorry the sum of all three triangle all three angles of a triangle is 180 degree. Means एक ट्राइंगल के जितने भी तीन एंगल्स हैं उनका सम जो होता है वो 180 डिग्री होता है। जैसे यहाँ पे मैंने एक ट्राइंगल लिया है ए बी सी, तीन एंगल है इसके 1 2 3, अगर तीनों को हम सम करते हैं तो वो 180 डिग्री होना चाहिए। इसी को बोलते हैं हम angle sum property of a triangle. Next आता है टाइप्स ऑफ ट्राइंगल। आपने काफ़ी टाइप के ट्राइंगल पढ़े हैं और हो, होते भी हैं सिलेबस में। जो अभी आपके हैं वो दो टाइप्स के हैं। एक यहाँ हम बात करेंगे इक्विलेटरल ट्राइंगल और एक करेंगे आइसोस्केलस ट्राइंगल। आप लोग सभी इसे जानते हैं। इक्विलेटरल ट्राइंगल जिसमें तीनों साइड्स इक्वल हो, a triangle whose all sides are equal, all means all three sides are equal, वही होता है इक्विलेटरल ट्राइंगल। बट इक्विलेटरल ट्राइंगल में एक बात और होती है कि जितने भी एंगल होते हैं वो भी कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं।
ठीक है, जैसे ये अगर ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है, तो यहाँ A B equals to B C equals to A C होगा, बट एंगल ए एक एंगल इक्वल्स टू एंगल 2 और इक्वल्स टू एंगल 3 भी होगा। और मोस्ट प्रोबेबली जो एंगल होता है ये 60 डिग्री का होता है। क्यों होता है? क्योंकि 180 डिग्री इसका सम आना है और इक्वल है, तो अगर हम 180 को 3 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो वो 60 प्लस 60 प्लस 60 बैठता है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो ईच एंगल होता है वो 60 डिग्री का बैठता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है आइसोस्केलस ट्रायंगल। आइसोस्केलस ट्रायंगल भी बहुत ही अच्छी है, इसमें दो साइड्स इक्वल होती है, any two sides are equal, कोई भी दो साइड इक्वल हो सकती है। जैसे मैंने ये ट्रायंगल लिया है ए बी सी, तो यहाँ पे मैंने ए बी और बी सी को इक्वल शो करा है। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी आती है हमारी ट्रायंगल प्रॉपर्टी जिसे हम बोलते हैं। तो ट्रायंगल प्रॉपर्टी क्या कहती है? The sum of the length of any two sides of a triangle is greater than the third side. Means आपके पास ट्रायंगल में तीन साइड्स हैं, आप इस ट्रायंगल के तीनों साइड में से किसी भी दो साइड का अगर सम करेंगे तो वो हमेशा जो भी साइड बच रही है उसके से बड़ा आएगा। ठीक है, कोई भी दो साइड का अगर आप सम करेंगे तो वो जो सम है वो जो साइड एक बचती है उस साइड से बड़ा होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे दो तीन साइड दिख रही हैं, अगर मैं प्लस करती हूँ A B plus B C, तो इसको अगर हम ऐड करते हैं ये ग्रेटर देन होगा ए सी से। नेक्स्ट अगर मैं ऐड करती हूँ ए बी प्लस ए सी, तो ये जो सम है ये बड़ा होगा बी सी से। So it's all about triangle property. Next आता है जो लास्ट रहेगा इस चैप्टर का आपका right angle triangle and hypothesis, hy, sorry Pythagoras property या पाइथागोरस थ्योरम भी बोल सकते हैं इसे। तो राइट एंगल ट्रायंगल सबसे पहले बात करेंगे। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? वो ट्रायंगल जिसका एक एंगल 90 डिग्री का होना जरूरी है। ठीक है, वह ट्रायंगल जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होगा उसे बोलते हैं हम राइट एंगल ट्रायंगल। तो any angle should be of 90 degree. ठीक है, नेक्स्ट तो वो तो हो जाता है आपका राइट एंगल ट्रायंगल। जैसे यहाँ ट्रायंगल, ट्रायंगल की बात करें ए बी सी, तो ये देख लिया जो बी है एंगल वो 90 डिग्री का है, तो इसमें ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। अब नेक्स्ट बात आती है the side opposite to the right angle is called hypotenuse. जैसे यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल बनना है, means angle B is of 90 degree, तो एंगल बी के जो अपोजिट साइड है ये है, इस वाली जो साइड है मीन्स बी सी, इसको बोलते हैं हम हाइपोटेनियस। कोई भी एंगल हो, जो भी उसमें 90 डिग्री का एंगल है उसके जस्ट अपोजिट वाली साइड को हम हाइपोटेनियस बोलते हैं। ठीक है, तो ये राइट एंगल हो गई, इसकी प्रॉपर्टी हो गई। अब आती है पाइथागोरस प्रमेय, सॉरी पाइथागोरस थ्योरम या पाइथागोरस प्रॉपर्टी। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहते हैं, और सबसे पहले तो पाइथागोरस थ्योरम अगर हमें कहीं लगानी है तो वहाँ एंगल को राइट एंगल होना जरूरी है। मीन्स पाइथागोरस जो थ्योरम है वो केवल राइट एंगल पर, अ, इम्प्ली-, सॉरी राइट एंगल पर ही इम्पोज होती है, उसे हम कहीं भी यूज़ और नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए क्या कहती है Pythagoras theorem, the square of hypotenuse means एक ट्राइंगल हमने लिया है, राइट एंगल ट्राइंगल है, तो जो हाइपोटेनियस का स्क्वायर है मीन्स पी आर का स्क्वायर जो है वो इन दोनों साइड के स्क्वायर के सम के बराबर होगा। ठीक है, sum of the squares on the legs. बेटा जो हाइपोटेनियस है वो तो हो गया, उसके अदर साइड की जो ये साइड्स होते हैं इनको हम लेग्स भी बोल सकते हैं, साइड बोल दो, लेग्स बोल दो, आर्म्स बोल दो, देयर इज नो इशू। तो यहाँ मैंने लेग्स से उसे रिप्रेजेंट कर दिया है। तो जो P R square equals to होगा, पी क्यू एक साइड है पी क्यू का स्क्वायर प्लस सेकेंड साइड है क्यू आर का स्क्वायर। सपोजली मैं अगर दूसरा ट्राइंगल यहाँ लूँ राइट एंगल, ये मैंने लिया है ई एफ जी, यहाँ पे जो राइट एंगल है वो एफ है, तो एफ के सामने की जो लाइन है साइड है वो है ई एफ, तो ई एफ क्या हो गई, सॉरी ई जी, ई जी, ठीक है, तो ई जी क्या हो गई हाइपोटेनियस, तो ई जी का स्क्वायर जो होगा वो E F square plus G F square, यही क्या हो गई आपकी पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है, so it's all about the introduction of chapter 6। अभी आप इसको अच्छे से समझिए, रिपीटेश, रिपीट करके आप वीडियो देखिए। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। Till then bye bye.